Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number twenty four for class ninth सामाजिक विज्ञान की बच्चों ये worksheet है अर्थशास्त्र की, जो कि आपके लिए सेकेंड सितंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। सो, आज की जो worksheet है उसमें हम पालमपुर गांव की कहानी उसी को कंटिन्यू करते हुए सेकंड पार्ट जो है इसका पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, क्या दिया गया है, हमने पिछली worksheet में पढ़ा था कि पालमपुर जो है वो एक हाइपोथेटिकल, एक जो है काल्पनिक गांव है जिसमें जो भारत के अन्य गांव हैं उनसे उसकी तुलना करके उसको जो है क्या है बताया गया है कि जो गांव है वो कैसे होते हैं, वहाँ पर कौन सी आर्थिक क्रियाएं होती हैं। आर्थिक क्रियाएं जो है क्या होती हैं, जिनसे हमें इनकम होती है, जिनसे हमें आय होती है, वो आर्थिक क्रियाएं होती हैं। और जिनसे आय नहीं होती वो गैर आर्थिक क्रियाएं होती हैं। जैसे अगर हम टीच करते हैं, हम पढ़ा रहे हैं, टीचर है और हमें सैलरी मिलती है तो वो आर्थिक क्रिया हो गई। लेकिन अगर हम अपने बच्चों को घर पे पढ़ाते हैं तो वो क्या हो गई, वो गैर आर्थिक क्रिया हो गई। हमें अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए कोई इनकम नहीं मिलती है, कोई पैसा नहीं मिलता, तो वो क्या है, वो एक गैर आर्थिक क्रिया है। तो उसी को हम कंटिन्यू करते हुए आगे अब हम इसको समझेंगे। सो पालमपुर में खेती जो है वो क्या थी, एक मुख्य आर्थिक क्रिया थी, जबकि अन्य कई क्रियाएं जैसे कि लघु स्तरीय विनिर्माण, ठीक है, लघु स्तर, कुछ छोटे स्तर पर जो है लोगों का काम धंधा, कुटीर उद्योग होते हैं गांव में, डेयरी खोल के रखते हैं, परिवहन आदि सीमित स्तर पर की जाती है। इन्हें जो है क्या कहा जाता है, इन्हें गैर कृषि क्रियाएं कहा जाता है। यानी कृषि से अलग जो लोग काम करते हैं उनको क्या कहेंगे, उनको हम गैर कृषि क्रियाएं कहेंगे। इन उत्पादन क्रियाओं के लिए विभिन्न संसाधनों की आवश्यकता होती है। तो कौन-कौन से संसाधन हैं जिनकी आवश्यकता होती है, जैसे प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित वस्तुएं, मानव के प्रयास और मुद्रा आदि। तो इनके लिए जो भी क्रियाएं होंगी उनके लिए अलग-अलग संसाधन तो चाहिए ही। प्राकृतिक संसाधनों का यूज़ हम करते हैं, मानव के द्वारा उसके कौशल से जो बनाई गई वस्तुएं हैं उनका हम प्रयोग करते हैं, मानव के प्रयास हैं और मुद्रा यानी जो कैपिटल है, मुद्रा है, वो चाहिए, ठीक है, उत्पादन क्रियाओं के लिए। क्लियर। तो ये इसके क्या हो गए, मेन जो है इसके कारक हो गए कि कौन कौन सी चीज़ें हमें चाहिए। उत्पादन, सबसे पहले अगर हम बात करें उत्पादन का उद्देश्य ऐसी वस्तुएं और सेवाएं उत्पादित करना है जिनकी हमें आवश्यकता है। क्लियर। उत्पादन का मतलब ही क्या है बच्चों कि ऐसी वस्तुएं, ऐसी सेवाएं उत्पन्न करना जो हमारी जो ज़रूरतें हैं उनको पूरा करते हैं, तो वो क्या है, उत्पादन है। जैसे हमें कपड़ा चाहिए, हमें पहनने के लिए जो है कपड़े चाहिए, तो ये जो फैक्ट्रीज़ है वो क्या करेगा, वो जो कच्चा माल है, कपास है, उसको जो है बदलेगी और उससे हमारी जो ज़रूरतें हैं वो पूरी होती हैं। तो फैक्ट्री ने क्या किया, फैक्ट्री ने कपड़े का उत्पादन किया जिससे हमारी ज़रूरतें पूरी हुई, तो ये क्या हो जाएगा, ये उत्पादन हो जाएगा।
उसके बाद देखिए, वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए चार चीज़ें आवश्यक हैं। तो चार चीज़ें जो हैं वो कौन-कौन सी आवश्यक हैं? पहली आवश्यकता है उत्पादन के लिए भूमि, यानी अब अगर भूमि ही नहीं होगी, मान लीजिए आपको एक चीज़ का उत्पादन करना है और आपके पास लैंड नहीं है, भूमि नहीं है, तो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले तो भूमि चाहिए, कहीं फैक्ट्री तो लगाओगे, कहीं अगर कृषि भी करोगे तो भी भूमि चाहिए, फैक्ट्री लगाओगे तो भी भूमि चाहिए, कोई ना कोई कुछ भी काम अगर आप उत्पादन से रिलेटेड करते हो तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए? ज़मीन चाहिए, लैंड चाहिए। सेकंड है अन्य प्राकृतिक संसाधन, जैसे कि जल, वन, खनिज, तो ये जो है क्या होंगे? प्राकृतिक संसाधन हमें चाहिए। दूसरी आवश्यकता है श्रम, यानी जो लोग काम करेंगे। अब देखिए, आपने एक फैक्ट्री लगाई है तो उसमें लोग भी तो चाहिए काम करने के लिए। अब ज़मीन तो मिल गई, ज़मीन के बाद उस पर काम करने के लिए लोग तो चाहिएंगे, ठीक है। संसाधन आपने ले लिए, ज़मीन आपने ले ली, अब क्या चाहिए? काम करने के लिए लेबर चाहिए। तो ये हो जाएगा सेकंड जो फैक्टर है हमारा श्रम। तीसरी जो आवश्यकता है वो है भौतिक पूंजी। उत्पादन के प्रत्येक स्तर पर अपेक्षित कई तरह की आगतें, यानी यहाँ पर भौतिक पूंजी क्या है, यानी जो है आप उसके अंदर क्या लगाओगे, आप उसके अंदर पैसा लगाओगे। क्लियर? तो वो क्या हो जाएगी? वो हो जाएगी आपकी भौतिक पूंजी। उसके बाद देखिए चौथी आवश्यकता है ज्ञान और उद्यम की। ज्ञान और उद्यम जिसे मानव पूंजी कहा जाता है, जिसको हम सर्वोपरि मानते हैं, ह्यूमन कैपिटल। इसका मतलब क्या है कि अगर हमें, हमारे पास नॉलेज ही नहीं है, अगर हमारे पास हमें यही नहीं पता कि कपड़ा बनेगा कैसे, ठीक है, फैक्ट्री जो है उसमें हमने देखो ज़मीन भी हमें मिल गई, हमारे पास लेबर भी है, हमने उसमें पैसा भी लगा दिया, मशीनें, यहाँ पे जो भौतिक पूंजी है ना, उसका मतलब ये है कि जो मशीनें रखी जाएंगी एक तरह से कोई भी काम करने के लिए जो जो चीज़ें हमें खरीदनी पड़ेंगी वो भौतिक पूंजी के अंतर्गत आता है। तो जो है हमें हमारी जो भौतिक आवश्यकता है, भौतिक पूंजी है, वो उसके लिए हमें पैसा चाहिए। क्लियर? और फिर उसके बाद चाहिए हमें कि फैक्ट्री में जो जो आप कह सकते हो कि ज्ञान और कौशल चाहिए, यानी कपड़ा बनाने के लिए हमें पता होना चाहिए कि कपड़ा बनेगा कैसे, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे मानव पूंजी कहा जाता है। उत्पादन की इन आवश्यकताओं को हम उत्पादन के कारक कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये सारी चीज़ें कारक हो गई। कौन कौन से कारक हो गए? चार कारक हो गई। एक तो पहला हो गया भूमि, ठीक है, तो उत्पादन के कारक हम देखें, यहाँ से हम पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे एक फैक्ट्री है जिसमें एक कपड़ा जो है वो बनाया जा रहा है। तो एक तो भूमि चाहिए, दूसरा श्रम चाहिए, लेबर, तीसरा पूंजी चाहिए, पैसा चाहिए मशीन वगैरह खरीदने के लिए, चौथा जो है उद्यम चाहिए, अपना ज्ञान चाहिए, कौशल चाहिए, कैसे उसको अच्छे से चलाना है, एक नाम चाहिए, है ना। कोई फैक्ट्री आपने लगाई, कोई चीज़ लगाई, वो जो भी उत्पाद बनेगा उसका एक नाम तो होगा, बिना नाम के कोई उत्पाद नहीं होता है। तो वो जो है किसमें आता है, उद्यम में आता है। अब पूंजी जो है वो दो प्रकार की होती है, एक होता है स्थायी पूंजी, एक होता है कार्यशील पूंजी। यहाँ पर स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी का क्या मतलब है कि देखिए, स्थायी पूंजी होती है, जैसे अगर हम एग्रीकल्चर की बात करें, कृषि की बात करें, अब कृषि में क्या है कि आपके पास आपने एक ट्रैक्टर खरीद लिया, वो क्या है, एक स्थायी पूंजी है, आपने एक बार इन्वेस्टमेंट कर दिया। अब ये तो है नहीं कि हर साल आप कृषि करोगे तो हर साल एक नया ट्रैक्टर खरीदोगे, नहीं, आपने ट्रैक्टर खरीदा है तो वो क्या है, एक स्थायी पूंजी है, बहुत सालों साल चलने वाली है। कार्यशील पूंजी क्या होगी, अब आपने खेती अगर कर रहे हो तो आप बीज लेकर आओगे, उर्वरक लेकर आओगे और खेत में डालोगे। अब एक बार आपने प्रयोग कर लिया तो दोबारा भी तो चाहिएगा, ऐसा तो नहीं एक बार कर लिया दोबारा भी वही चाहिएगा, तो हर बार वो बीज और जो उर्वरक है वो नया चाहिएगा, तो वो कैसी पूंजी हो गई, वहाँ आपको पैसा लगाना पड़ रहा है ना, तो वो कार्यशील पूंजी हो गई। क्लियर है? तो इस तरह से स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी होती है। तो ये जो है इम्पोर्टेंट क्या है, उत्पादन के कारक हैं। अब यहाँ पर बहुत ही आसान से पांच जो है प्रश्न आपको दिए गए हैं, ठीक है, जिनके आंसर हम करेंगे। सो पहला जो प्रश्न है, उत्पादन से आप क्या समझते हैं? तो उत्पादन औद्योगिक प्रतिष्ठानों द्वारा वस्तुओं, सामान या सेवाओं को निर्मित करने की प्रक्रिया को कहते हैं। जो उद्योग जो हैं वस्तुओं, सामान, सेवाएं, उन सबको निर्मित करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, उत्पादन कहते हैं। सेकंड देखिए, उत्पादन के सभी कारकों के नाम लिखिए। तो भूमि, श्रम, पूंजी और उद्यम, ये क्या है, चारों उत्पादन के कारक रहेंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है बेटा, साथ साथ याद भी हो गए होंगे आपको। नेक्स्ट देखिए, प्रश्न तीन है, उत्पादन के कारकों में से कौन सा कारक सबसे महत्वपूर्ण है और क्यों? तो उत्पादन के चारों कारक जो है वो महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि आप इनके बिना कोई उत्पादन शुरू नहीं कर सकते। यदि आपके पास कोई मजदूर नहीं है तो कौन उत्पाद बनाएगा? आपको कुछ पूंजी की भी आवश्यकता होती है जिस पर जो है श्रम किया जा सके। तो चारों ही कारक वो सबसे महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। तो ये आप इसमें आंसर लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए, प्रश्न चार है, पालमपुर में की जाने वाली किन्हीं तीन गैर कृषि क्रियाओं के नाम बताइए। तो लघु स्तरीय विनिर्माण, डेयरी, परिवहन, ये क्या है, गैर कृषि क्रियाएं हैं, ठीक है, जो हमने अभी पढ़ा। नेक्स्ट है प्रश्न पाँच, उत्पादन क्रियाओं के लिए किन संसाधनों की आवश्यकता होती है? तो उत्पादन क्रियाओं के लिए विभिन्न संसाधनों की आवश्यकता होती है, जैसे प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित वस्तुएं, मानव प्रयास, मुद्रा आदि। तो ये आप इसमें लिखेंगे। सो ये थी आपकी आज की एसएसटी की worksheet. आई होप सभी स्टूडेंट्स को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care.